नमस्कार, A to Z dishes Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तिल गुड़ की चिक्की। अब ये जो चिक्की है खाने में बहुत ख़ास लगती है और बनाने में आसान है। इसे खाकर आपको मज़ा ही आ जाएगा और बनाने में भी बहुत, मतलब समझ लीजिए पाँच दस मिनट में बन जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो तिल गुड़ की चिक्की है ना, इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए पैन या फिर कढ़ाई। गैस को ऑन करके वो बर्तन रख दीजिए, पैन या कढ़ाई। मैंने पैन रखा है, इसके अंदर आधी चम्मच मैंने डाल दिया है घी। घी जैसे ही गर्म हो गया तो मैंने इसके अंदर डाल दिया ये गुड़। तो मैंने इसके अंदर ये आधा कप जितना गुड़ डाला है, पर ये टुकड़ों में, बड़े-बड़े टुकड़ों में ना, इसीलिए अगर बारीक काटोगे तो आधा कप जितना गुड़ होगा। गुड़ को डाल दीजिए और लगातार चलाते हुए इसे पकाइए। आप देखेंगे गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो चुका है, पिघल चुका है। तो इसके अंदर हम डालेंगे ये सफ़ेद तिल। तो ये मैंने एक कटोरी जितने सफ़ेद तिल डाले हैं और लगातार इस तरह से मिलाती जा रही हूँ और आंच बिल्कुल धीमी रखनी है, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है आपको। तो देखिए बीच-बीच में इस तरह से मिलाते भी जाएं और अब आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरह से हो गया है। तो इसके अंदर अब मैं तिल और डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़े से कम लग रहे हैं। तो मैंने सबसे पहले एक कटोरी डाले थे तिल और ये मैंने आधी कटोरी और तिल डाल दिए। एकदम सफ़ेद सफ़ेद तिल डालना और बस लगातार चलाते जाएंगे और इसे धीमी आंच पर बिल्कुल लो फ्लेम पर ही पकाएंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। अब जिसमें आपको ये चिक्की सेट करनी है वो बर्तन ले ले, छोटी सी प्लेट या कटोरी जो आप चाहें उसमें सेट कर सकते हैं। इस पर हल्का सा घी लगा ले। घी लगाने के बाद ये जो पूरा तिल गुड़ का मिक्सचर है वो इसके अंदर डाल देना है और एक कटोरी या ग्लास की नीचे की तरफ, पीछे की तरफ मतलब कि इस तरह से अच्छे से दबा लेना है इसे। और अब ये गुड़ में, गुड़ से बनाई गई है ना, तो इसे इसमें कट लगा लेना है और बाहर रखकर ठंडा कर लेना है। जब ये गर्म होना तभी इसमें कट लगा लेना, उसके बाद इसे बाहर रखकर ठंडा होने देना। जब गुड़ अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो ये बनकर तैयार हो जाएगी आपकी ये बढ़िया सी तिल गुड़ की चिक्की। सच बता रही हूँ, खाने में ये बहुत बढ़िया लगती है। तो अब अगर आप खाना खाते हैं उसके बाद कुछ मीठा खाने का मन करता है तो मिठाइयाँ नहीं खाएं, ये बढ़िया सी तिल गुड़ की चिक्की बनाएं और मज़े से खाएं। हेल्दी है, टेस्टी है, ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.